शिक्षक भर्ती परीक्षाओं की तैयारी हेतु राजस्थान में सबसे विश्वसनीय और सर्वाधिक चयन देने वाला कोचिंग संस्थान अब आपके साथ आपके पास। करें lab assistant, first grade and second grade teacher की सर्वश्रेष्ठ तैयारी घर बैठे सक्सेस पॉइंट मोबाइल ऐप के ऑनलाइन कोर्सेज के साथ, जहां विषय विशेषज्ञों के मार्गदर्शन में प्रदेश भर से हजारों अभ्यर्थी भावी शिक्षक बनने की तैयारी में जुटे हैं। विशेषज्ञों द्वारा तैयार स्टडी मटेरियल, सटीक, सारगर्भित व सफलतामूलक अध्ययन सामग्री के साथ साथ इंटरैक्टिव रोचक अध्यापन प्रणाली से जटिल विषयों को सरल तरीके से समझाया जाता है। इन्हीं वजहों से सक्सेस पॉइंट बाड़मेर बना है शिक्षक भर्ती परीक्षाओं में सक्सेस का नंबर 1 पॉइंट। अपने शिक्षक बनने के सपने को आकार देने की दिशा में एक कदम बढ़ाएं। आज ही अपनी पसंदीदा भर्ती परीक्षा का ऑनलाइन कोर्स नाम मात्र के शुल्क में सक्सेस पॉइंट ऐप पर पाएं। Download the app now.
नमस्कार। कल की कक्षा में हमने बात की थी सर्वनाम के विषय में। सर्वनाम का सामान्य परिचय हमने जाना, <clears throat> सर्वनाम की कुछ प्रवृत्तियां, उसके सर्वनाम का रूप परिवर्तन, इन पर बात की। आज हम बात करेंगे सर्वनाम के एक महत्वपूर्ण भाग पर, जिसे हम सर्वनाम का विभाजन जो करते हैं, सर्वनाम के विभाजन पर। सर्वनाम के विभाजन में जैसे कल हम बात कर रहे थे पुरुषवाचक सर्वनामों के विषय में, और पुरुषवाचक सर्वनाम का थोड़ा सा परिचय हमने पढ़ा कि पुरुषवाचक सर्वनाम जो उसके कुल तीन भेद हैं, उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम, मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम और अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम। आज हम इन्हीं उत्तम पुरुषवाचक, मध्यम पुरुषवाचक और अन्य पुरुषवाचक जो सर्वनाम है, इनको विस्तार से पढ़ेंगे। तो आज हमारा जो मूल विषय है अध्ययन का, वे है हमारे <clears throat> पुरुषवाचक सर्वनाम। इनके बारे में कल हमने संक्षिप्त बात भी की थी कि ऐसे सर्वनाम शब्द जिनका प्रयोग वक्ता या लेखक स्वयं के लिए, श्रोता या पाठक के लिए अथवा अन्य व्यक्तियों के लिए करता है, उन्हें हम पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। और इसके तीन भेद हमने किए थे, उत्तम पुरुषवाचक, मध्यम पुरुषवाचक और अन्य पुरुषवाचक। तो आज सबसे पहला भेद जो हम लेंगे वो है हमारे उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम। देखिए, उत्तम पुरुषवाचक जो सर्वनाम है, इनका प्रयोग वक्ता या लेखक जो है वो स्वयं के लिए करता है। तो इन सर्वनामों का प्रयोग, इन अर्थात इन उत्तम पुरुषवाचक का, इन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग, इन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग वक्ता या जो लेखक है वो स्वयं के लिए करता है। ठीक, स्वयं के लिए करने का अर्थ जहां जहां उसे अपने नाम का उल्लेख करना है, तो ऐसी स्थिति में जब स्वयं के बारे में बताना है, जब मैं बात कर रहा हूं आपसे, हमारा संवाद हो रहा है, तो मेरे विचारों को मैं आप तक कैसे पहुंचाऊंगा? तो हर बार मैं अपना नाम लेकर तो इंगित नहीं कर सकता कि भाई दीपक यह चाहता है, दीपक ये मानता है, दीपक ये सोचता है, अर्थात हम किसी दूसरे की बात कर रहे हैं। तो जब स्वयं को प्रस्तुत करना हो, ध्यान रहे, तो स्वयं को सर्वनाम से ही प्रस्तुत किया जाता है, स्वयं को संज्ञा के माध्यम से प्रस्तुत करना संभव ही नहीं होता। मैं यदि स्वयं को प्रस्तुत करना चाहता हूं तो मुझे सर्वनाम का ही प्रयोग करना होगा। कभी आप अभ्यास करके देखिएगा, जब हम स्वयं के बारे में कुछ बता रहे हैं तो आप सिर्फ सर्वनाम का ही प्रयोग कर पाते हैं, अपने लिए संज्ञा का प्रयोग नहीं कर सकते आप। उसी प्रकार जो हमारे श्रोता हैं, जो हमारे पाठक हैं, उनके लिए भी हम सर्वनाम का ही प्रयोग करते हैं, उनके लिए संज्ञा शब्द का प्रयोग नहीं कर पाते। बहुत विशिष्ट परिस्थितियों में संज्ञा शब्द आते हैं, ऐसी बात नहीं संज्ञा नहीं आएगी, लेकिन स्वयं के लिए तो कभी नहीं आएगी। मैं अपने लिए अपने ही जो नाम है, अपना ही जो नाम है, उसका प्रयोग अपने विचारों के प्रस्तुतिकरण के लिए, अपनी बात कहने के लिए अपने नाम का प्रयोग नहीं कर सकता। वहां मुझे सर्वनाम का प्रयोग ही करना पड़ेगा। ध्यान रहे, उत्तम पुरुषवाचक जो सर्वनाम है वो लेखक या वक्ता जो स्वयं के लिए काम मिलेगा, और स्वयं को प्रस्तुत करने के लिए, स्वयं को प्रकट करने के लिए उसे सर्वनाम का ही प्रयोग करना पड़ेगा। साथ ही एक और बात ध्यान रखें, जो हमने कल भी चर्चा की थी, कि ये जो सर्वनाम जो भी है हमारे, सर्वनाम शब्दों का प्रयोग केवल उत्तम पुरुष ही करता है। जैसे उत्तम पुरुष ही क्यों करेगा कि जैसे उत्तम पुरुष को हम कहते हैं कि उत्तम पुरुष कौन है, हमारा वक्ता है या लेखक है, ठीक। और मध्यम पुरुष कौन है, इस वक्ता का श्रोता या इस लेखक का पाठक है। वक्ता का अर्थ क्या है? वक्ता यानी जो बोल रहा है, जो कह रहा है, जो अपने विचार प्रस्तुत कर रहा है। वही स्थिति लेखक में होगी जब वो लिखकर अपने विचार प्रस्तुत कर रहा है। श्रोता कौन? जो इस वक्ता के विचारों को सुन रहा है, और पाठक जो इस लेखक के लिखे हुए विचारों को पढ़ रहा है। अब यहां स्थिति थोड़ी सरलता से जो समझेंगे आप, वक्ता और श्रोता के रूप में समझेंगे। जैसे मैं वक्ता हूं अभी, आप श्रोता हैं, मैं बोल रहा हूं, आप सुन रहे हैं। अब जैसे ही पढ़ते पढ़ते बीच में आपके मस्तिष्क में एक प्रश्न उठता है और आप वह प्रश्न कर रहे हैं। आपने कक्षा चल रही है उसको रोका और आपने कहा सर एक प्रश्न है। आपने अपना प्रश्न किया। तो जब आप प्रश्न कर रहे हैं तब आप क्या कर रहे हैं? बोल रहे हैं। प्रश्न करना अर्थात उस तत्व पर, उस बिंदु पर अपने विचार प्रकट करना कि ये ऐसा क्यों हुआ या यह बात समझ नहीं आ रही। आपका विचार है कि आपको वह बात समझ में नहीं आई, तो आपके विचार प्रकट हुए। और जो बोलता है वो कौन है? वक्ता है। जब आप प्रश्न कर रहे हो, इस प्रश्न को मैं सुन रहा हूं, जो सुनता है वो कौन? श्रोता। अर्थात जब तक मैं आपको कुछ जानकारी दे रहा हूं तब तक मैं वक्ता हूं और आप श्रोता हैं। लेकिन जिस क्षण आपने प्रश्न किया उस समय आप वक्ता हो गए और मैं श्रोता हो गया। तब आप सर्वनामों का जब प्रयोग करेंगे वो कौन करेगा? आप करेंगे। तो इन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग जो है वो केवल वक्ता करता है, बाकी वालों को इन सर्वनामों के प्रयोग की अनुमति नहीं है। ठीक। अब ये सर्वनाम जो काम में लेते हैं ये एक वचन के लिए भी आते हैं और बहुवचन के लिए भी आते हैं। जैसे हम बात करें, जब वक्ता एक वचन हो तब सर्वनाम कैसे होगा, जब वक्ता बहुवचन हो तो सर्वनाम कैसे होगा। जैसे उत्तम पुरुष की बात करें तो उत्तम पुरुष में एक वचन वक्ता जो है या एक वचन जो लेखक है वो सर्वनाम होता है हमारे मैं, और बहुवचन में यही सर्वनाम होता है हमारा हम। एक वचन में, बहुवचन हम। ठीक, ये स्थिति। अब इसके साथ एक और बात ध्यान रखेंगे, जब ये सर्वनाम अभी हमने जो लिखे ये अपने मूल रूप में है, जब इनका वाक्य में प्रयोग करें और यदि इन शब्दों के साथ विभक्ति चिन्ह जोड़ने की आवश्यकता पड़े तो विभक्ति चिन्ह जुड़ने पर इन सर्वनाम शब्दों के रूप में थोड़ा सा परिवर्तन होता है। जैसे एक उदाहरण दूं आपको, कि जैसे हमारा ये मैं सर्वनाम है, अब इस मैं का प्रयोग अलग अलग कारक में करें हम, जैसे कर्ता कारक के रूप में मैं का प्रयोग होगा तो कर्ता की विभक्ति जुड़ेगी ने और पद बनेगा मैंने, और जब हम के साथ होगा तो ये बन जाएगा हमारे हमने। अब जैसे ही कर्म कारक से विभक्तियां शुरू होती है, अब इस मैं का स्वरूप बदलता है। जब कर्म कारक की होगी तो ये मैं जो है इसके स्थान पर मुझ हो जाएगा और ये शब्द बनता है हमारे मुझे, यहां बनता है हमें। अब ये मुझे कैसे बनता है, देखिए जो हमारा मैं जो सर्वनाम है, इस मैं के साथ देखिए को की जब विभक्ति हम जोड़ें, को विभक्ति कर्म कारक की, तो ऐसी स्थिति में पद सीधा सीधा तो बनना चाहिए हमारे मैं को, लेकिन ये पद नहीं बनता। अब यहां जो मैं है ये मुझ के रूप में बदलता है और इसके साथ विभक्ति चिन्ह आता है को, और यहां जो शब्द है मुझको लिखने के स्थान पर शब्द लिखा जाता है मुझे। ये सर्वनाम रूप का विषय ध्यान रखें। यदि वाक्य में ऐसा लिखा हुआ हो कि मुझको घर जाना है तो वह वाक्य अशुद्ध होगा। यदि हम ऐसे लिखें कि कर्म कारक में लिख रहे हैं हम, ध्यान रखें यहाँ विभक्ति कर्म कारक की है लेकिन यहां है कर्ता कारक। जैसे मुझको घर जाना है तो यह वाक्य क्या होगा, अशुद्ध होगा। शुद्ध करने के लिए हम मुझको के स्थान पर मुझे का प्रयोग करेंगे और वाक्य लिखेंगे हम मुझे घर जाना है, मुझे घर जाना है। अब यह वाक्य क्या हो जाएगा, हमारा शुद्ध वाक्य होगा। तो इस बात का विशेष ध्यान रखेंगे, जैसे ही सर्वनाम के साथ विभक्ति चिन्ह जुड़ेगा तब सर्वनाम का रूप बदलेगा। ठीक। अच्छा, विभक्ति चिन्ह के बारे में एक बात हम पहले भी कर चुके हैं, फिर से दोहरा रहा हूं, विशेष बात ध्यान रखें, विभक्ति चिन्ह जब भी आएगा तो वह सर्वनाम के साथ जुड़कर ही प्रयुक्त होता है। जैसे अभी हमने लिखा था, जो ये शब्द हमने लिखा, अब यहां देखिए को विभक्ति जो है हमने इस सर्वनाम के साथ जोड़ी, या जैसे हम लिखें मुझसे। ध्यान रखें, जब करण कारक की विभक्ति आएगी तब तो ये इसी रूप में चलेगा मुझसे, लेकिन केवल ये कर्म कारक की दृष्टि में ध्यान रखें, या मुझे हो जाता है, मुझको नहीं होता है, मुझसे। तो यहां देखें विभक्ति चिन्ह जो है से, इसके साथ सर्वनाम के साथ जुड़ेगा। जैसे हम बहुवचन लिखें हमसे, तो यहां से जो है विभक्ति है सर्वनाम की कारक की, तो ये सर्वनाम के साथ जुड़ेगी। यदि इसी को हम संज्ञा के रूप में लिखें तब तो ये लिखा जाएगा कमल से, कमल से बात मत करो। ठीक। लेकिन अगर यहां कमल के स्थान पर हम सर्वनाम काम में लेना चाहेंगे तो हम इसे ऐसे लिखेंगे, उससे बात मत करो। ये विभक्ति चिन्ह जो है सर्वनाम कारक का, ये सर्वनाम के साथ जुड़ेगा और इसके साथ जुड़कर ही प्रयुक्त होगा। यदि वाक्य में इस विभक्ति चिन्ह को सर्वनाम से अलग लिखा गया है, अगर इसे इस तरह से लिखा जाए, उससे बात मत करो, यहां ये जो पद है उससे, इस प्रकार से इसे लिखना संभव नहीं है। यह जो वाक्य रूप होगा ये क्या होगा, अशुद्ध होगा। और यदि यहां उससे इसे पूरा जोड़कर लिखा गया है तब ऐसी स्थिति में यह वाक्य का हमारा शुद्ध रूप होगा। ठीक है, तो ये बात हम पहले भी कर चुके हैं, सर्वनाम की जो पहली कक्षा ली थी हमने उसमें भी ये बात की हमने। ठीक, तो वापस लौटते हैं अपने विषय पर कि सर्वनाम में जब विभक्ति चिन्ह जुड़ेगा तो ध्यान रखें इसका रूप बदलता है। अब कर्ता एक वचन होगा तो उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम होगा मैं, कर्ता बहुवचन हो तो उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम होगा हम। जैसे इसके उदाहरण करें हम, एक वचन में यदि हम वाक्य कहेंगे तो जैसे मैं कहूंगा कि मैं पढ़ रहा हूं, और जब इसी वाक्य को हम बहुवचन के रूप में कहेंगे तो हम कहेंगे कि हम पढ़ रहे हैं।
यहां मैं पढ़ रहा हूं मतलब सर्वनाम एक वचन में है, हम पढ़ रहे हैं, हम जो है सर्वनाम का बहुवचन रूप है। कौन सा सर्वनाम? उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम का एक वचन और बहुवचन रूप। ध्यान रहे क्रियाएं भी इनके अनुरूप साथ साथ बदलती रहेगी। अब एक और स्थिति इसमें समझिए कि ऐसी कुछ स्थितियां आपने देखी होगी, कुछ लोगों को देखा होगा, जब वे अपने लिए सर्वनाम का प्रयोग करते हैं तो स्वयं के लिए वे मैं के स्थान पर हम का प्रयोग करते हैं। स्वयं के लिए मैं के स्थान पर हम का प्रयोग करते हैं, खुद को हम कहेंगे। जैसे हम आ रहे थे, हमने भोजन किया था, हम बैठे थे। तो ध्यान रहे ये भाषाई दृष्टि से इस प्रकार का प्रयोग करना अशुद्ध माना जाएगा यदि स्वयं के लिए करता है तो। स्वयं के लिए प्रत्येक स्थिति में सिर्फ और सिर्फ मैं का प्रयोग ही किया जा सकता है, अन्य किसी सर्वनाम का नहीं। तो अब ये हम का प्रयोग कैसे कर सकते हैं हम? एक तो ये बहुवचन के संदर्भ में, दूसरा एक शब्द है जो बहुत प्रचलित है, बहुत अधिक काम में लेते हैं हम, और वो शब्द है अपन। अपन कल चलेंगे, अपन कल बैठे थे, अपन ने कल बात की थी। तो ये शब्द अशुद्ध है, ध्यान रखें। यहाँ सभी स्थान पर हम का प्रयोग होगा। हम कल बैठे थे, चाहे आप दो लोग ही हैं तभी वाक्य ऐसे ही बनेगा, हम कल बैठे थे, हमने कल बात की थी, हम कल मिले थे, हमने यह चर्चा की थी। तो प्रत्येक स्थिति में जब आप एक से अधिक लोगों को साथ ले रहे हैं तो वहां सभी स्थितियों में हम का प्रयोग किया जाएगा। अपन जैसा कोई सर्वनाम नहीं होता। बहुत सारे लोग प्रयोग करते हैं और हम भी यही करते हैं, भाषा में बहुत सरलता से इस शब्द का प्रयोग कर लेते हैं हम, लेकिन वास्तव में अपन जैसा कोई पद है ही नहीं। यहां जो शब्द है वो क्या होगा? हम होगा। ध्यान रहे, अगर आप एक से अधिक संज्ञाओं के लिए एक साथ किसी सर्वनाम का प्रयोग करना चाहते हैं तो वह सर्वनाम क्या होगा? हम। हम पढ़ रहे थे, हमने बात की थी, हम बैठे थे, हमने सोचा था, इस प्रकार से। अपन बैठे थे, अपन ने बात की थी, अपन ने सोचा था, सब अशुद्ध है, ऐसा कोई शब्द नहीं है। इस बात का अगली बार जब भी आप बात करें तो भाषा में इस शब्द का विशेष ध्यान रखें। ठीक, तो ये तो था हमारा उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम। दूसरा जो सर्वनाम है हमारे इसी पुरुषवाचक का, वो है हमारा मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम। मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम। अब मध्यम पुरुष मतलब हमारे श्रोता, हमारे पाठक, जो लोग हमें सुन रहे हैं, जो लोग हमारे लिखे हुए को पढ़ रहे हैं।
तो देखिए इसमें लिखिए कि वक्ता या लेखक द्वारा, वक्ता या लेखक द्वारा अपने श्रोता या पाठक के लिए जिन सर्वनाम शब्दों का, जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग किया जाता है उन्हें मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। उन्हें मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। आपके लिए जिन शब्दों का मैं प्रयोग कर रहा हूं वे सब मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम। अब ये मध्यम पुरुष का जो हम प्रयोग करते हैं इसमें थोड़ी सी विशिष्टताएं हैं। जैसे वही स्थिति मध्यम पुरुष में भी आपके एक वचन रूप चलते हैं और मध्यम पुरुष में भी आपके बहुवचन रूप भी चलते हैं। एक वचन में जो सामान्य सर्वनाम काम में लेते हैं हम तू, तुम का प्रयोग करते हैं, आप का प्रयोग करते हैं। और अब इनके जब बहुवचन रूप बनते हैं तो बहुवचन में जो मूल सर्वनाम है एक तो हम लेते हैं आपको काम में लेते हैं, ठीक। दूसरा, इस आप जो शब्द है ये स्पष्ट रूप से बहुवचन ही है। इसके निर्धारण के लिए इस आप शब्द के साथ आप लोग का प्रयोग भी किया जाता है और कहीं कहीं इस तुम के बहुवचन रूप के लिए तुम लोग का प्रयोग भी किया जाता है। तुम का भी बहुवचन बना सकते हैं, आपका भी बहुवचन बना सकते हैं। और आपको इस बहुवचन रूप में दर्शाने के लिए कि वास्तव में वाक्य में ये आपका जो प्रयोग है ये बहुवचन के संदर्भ में ही हुआ है, ध्यान रहे इस आप लोग का प्रयोग ही किया जाता है।
आपका प्रयोग बहुवचन रूप में दर्शाने के लिए अकेले आपका प्रयोग भी कर सकते हैं, लेकिन ये कम किया जाता है। इसका कारण यह है क्योंकि आप जो सर्वनाम है उसके साथ क्रिया सामान्यतः बहुवचन की ही आएगी, तो क्रिया रूप के आधार पर हम निर्धारित करते हैं कि वह शब्द एक वचन है या बहुवचन में। तो जब आपके साथ क्रिया रूप जो है सदैव बहुवचन का ही चल रहा है, तो इसलिए उस वाक्य को देखकर यह निर्धारण करना संभव नहीं होता कि यहाँ जो संज्ञा जो थी या जिसके लिए सर्वनाम का प्रयोग किया जा रहा है वह एक वचन है या बहुवचन है। तो वहां एक वचन और बहुवचन में अंतर स्पष्ट करने के लिए हम आप लोग का प्रयोग करते हैं। अभी कुछ उदाहरण करते हैं, सारी स्थितियां स्पष्ट हो जाएंगी। जैसे देखिए, तो देखिए इन सभी सर्वनाम शब्दों को हम समझते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हम इस तू की। देखिए, तू का प्रयोग एक तो किसी व्यक्ति के साथ बहुत अधिक घनिष्ठता या बहुत अधिक निकटता दर्शाने के लिए किया जाता है। किस लिए करते हैं? एक तो अत्यधिक निकटता या अत्यधिक घनिष्ठता के अर्थ में, ठीक। दूसरा इसका प्रयोग होता है किसी को हीन दर्शाने के लिए, किसी के प्रति हीनता का भाव प्रकट करने में। और अपने से छोटों के लिए भी किया जा सकता है, लेकिन तब जब वही स्थिति उनसे बहुत अधिक निकटता हो या घनिष्ठता हो। ध्यान रखें, जो सामान्य अर्थ जो हम लेते हैं कि तू का प्रयोग अपने छोटों के लिए और आप का प्रयोग बड़ों के लिए करते हैं, ये ध्यान रखें थोड़ी सी व्यवस्था या जानकारी जो है ये गड़बड़ है। तू का प्रयोग अपने बहुत अधिक निकट, बहुत अधिक घनिष्ठ के लिए किया जा सकता है। अपने छोटे भी जो है, छोटे के लिए तू का प्रयोग तभी करेंगे जब छोटा आपसे बहुत आयु में जो छोटा है आपसे, वो आपसे बहुत अधिक घनिष्ठ हो, है ना, अपने छोटे भाई के लिए, अपने पुत्र के लिए, छोटे भाई बहन, है ना, या इस तरह से। और साथ ही अपने से बड़ों के लिए भी प्रयोग किया जाता है, पर बड़ों में वही स्थिति रहेगी, निकटता और घनिष्ठता, अधिकार अपनी माता के लिए और ईश्वर के लिए।
अब देखिए, घनिष्ठ तो पिता भी हैं, बड़े भी हैं, जितनी माता उतने पिता भी बड़े हैं, लेकिन माता के लिए हम तू का प्रयोग कर सकते हैं, पिता के लिए नहीं कर सकते। पिताजी के लिए तू का प्रयोग कीजिए, तत्काल आपको सारी व्याकरण समझ में आ ही जाएगी। भाषा में किसी प्रकार की कोई दुविधा उसी क्षण जो है वो सारी दुविधाएं समाप्त हो जाती है। तो पिता के लिए ध्यान रखें, कितने ही निकट हैं, कितने ही घनिष्ठ हैं, लेकिन तू का प्रयोग आप माता के लिए कर सकते हैं, पिता के लिए नहीं कर सकते। जैसे इन सबके कुछ उदाहरण देखें। एक व्यक्ति है जो आपका बहुत घनिष्ठ मित्र है, आपको उसे आमंत्रित करना है, तू शाम को घर आ जाना, हम साथ चलेंगे। तो अब यहां देखिए, तू शाम को घर आ जाना। अब वो मित्र है, संभव है आपसे 1-2 वर्ष बड़ा भी हो और आपके समकक्ष भी हो, है ना, लेकिन ये निकटता जब तक आपकी उसके साथ नहीं है, आपकी सामान्य मित्रता है, तो आप उसके लिए तुम का प्रयोग, तू का प्रयोग नहीं करोगे। तो ऐसी स्थिति में आप उसे आप कहेंगे, सामान्य मित्रता है। और बहुत घनिष्ठ मित्र है, बचपन का मित्र है, बहुत अधिक गहरा मित्र है, तो ऐसी स्थिति में आप उसके लिए इस तू का प्रयोग करेंगे। दूसरा, हीनता का भाव प्रकट करना। किसी को जब हम बहुत हीन समझते हैं, बहुत तुच्छ समझते हैं, तो उसके लिए भी सर्वनाम का प्रयोग तू का ही किया जाएगा। थोड़ा क्रम ठीक कर लें, तू यहां से निकल जा, तू अपना चेहरा मत दिखाना। जिसे हम बहुत हीन समझते हैं, अपनी दृष्टि में बहुत तुच्छ समझते हैं, उसके लिए भी तू का प्रयोग किया जाता है। तो निकल जाए यहां से, तू अपनी शक्ल मत दिखाना, तू अपना चेहरा मत दिखाना, बहुत हीन है मेरे सामने। तो यहां अत्यधिक घनिष्ठता है तब भी तू, हीनता का भाव है तब भी तू। अपने छोटे भाई है, छोटी बहन है, वो अपना पुत्र है, उनमें से किसी के लिए भी तू, पुत्र पुत्री, किसी के लिए भी तू का प्रयोग किया जा सकता है।
तू चुप क्यों बैठा है, तू खेलने जा, तू पढ़ाई कर। तो अपने से छोटा जिस पर आपका अधिकार हो, छोटे में भी ध्यान रखें, निकटता घनिष्ठता यहां भी आवश्यक है, जिस पर आपका कुछ अधिकार हो, है ना? या माता के लिए, ईश्वर के लिए, मां तू कहाँ गई थी, मां के लिए प्रयोग करते हैं तू का। हे भगवान अब तू ही हमारा उद्धार करेगा, या हे भगवान तू ही हमारा उद्धार कर। भगवान के लिए तो आज्ञा भी दे सकते, तू उद्धार कर भाई। तो यहाँ तू का प्रयोग ध्यान रखें, तू का प्रयोग इन परिस्थितियों में ही किया जाएगा। पुनः समझिए चारों परिस्थितियां कौन कौन सी है। सबसे पहले जिस व्यक्ति के साथ बहुत अधिक निकटता हो, बहुत अधिक घनिष्ठता हो, प्राय आपका मित्र होता है या आपका छोटा परिजन, आपका छोटा भाई, छोटी बहन, आपका पुत्र, आपकी पुत्री, इनके संदर्भ में, तो उस स्थिति में। दूसरी जो हमने वही कही घनिष्ठता निकटता, तो अपना छोटा भाई है, अपना पुत्र है, छोटी बहन है, पुत्री है, उनमें से किसी के लिए। फिर ऐसा जिसके प्रति आप हीन भाव रखते हो, जिसके प्रति बहुत अधिक हीनता है, तो हीनता का भाव प्रदर्शित करने में, किसी को दुत्कारने में इस तू का प्रयोग किया जाएगा। और अपने से जो बड़े, यहां तक देखिए जो जितने हम तीनों जो बिंदु पढ़े हमने, अत्यधिक निकटता, हीनता का भाव, आयु में जो कम आप परिजन है, भाई बहन पुत्र पुत्री, ये सब आपसे छोटे हैं एक प्रकार से आयु में, लेकिन आयु से में अपने से बड़े जो हैं, जो आदरणीय हैं, उनके लिए भी तू का प्रयोग जो होता है वो केवल दो लोगों के लिए किया जा सकता है, अपनी माता के लिए और ईश्वर के लिए। ध्यान रखें इन दोनों के साथ भी जो तू का प्रयोग किया जाता है वो बहुत अधिक घनिष्ठता दर्शाने के लिए, बहुत अधिक अधिकार दर्शाने के लिए तू के प्रयोग की यहां पर अनुमति होती है। यह भाषा में अशुद्ध नहीं माना जाता। तो एक तो माता के संदर्भ में और ईश्वर के संदर्भ में, इन दो लोगों के लिए ये बड़े होने पर भी, आदरणीय होने पर भी इनके लिए तू का प्रयोग ही किया जाएगा। मतलब तू का प्रयोग करने की अनुमति है, आवश्यक नहीं है कि आप तू का प्रयोग ही करें, आप इन दोनों के लिए भी आपका प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन इन दोनों के लिए तू का प्रयोग करने पर भी वो भाषाई दृष्टि से अशुद्ध नहीं माना जाएगा।
तू की स्थिति स्पष्ट यहां तक। तो ये तू और तुम लगभग एक समान स्थिति में चलते हैं। अर्थात जिस प्रकार हम तू का प्रयोग बहुत अधिक घनिष्ठता दर्शाने के लिए, हीनता दर्शाने के लिए, मित्रता दर्शाने के लिए, प्रेम दर्शाने के लिए करते हैं, ठीक उसी प्रकार तुम का प्रयोग भी किया जा सकता है। ठीक, तो तुम का प्रयोग हम कैसे करेंगे? तुम समय पर आ जाना, तुम आज मेरे साथ चलना। अब यहां देखिए, इन तीनों वाक्यों को थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा। तुम जो सर्वनाम है ये आप सर्वनाम के थोड़ा सा निकट चलता है। ये तुम जो है तू और आप के बीच का है, दोनों के बीच की कड़ी है। देखिए यहां पहला वाक्य है, तुम समय पर आ जाना, तुम मेरे साथ चलना, और हमने कहा तुम वहां क्यों गए थे। यहां इन दो पहले वाक्य जो है, पहले दोनों वाक्य, यहां देखिए क्रिया हमारी एक वचन की आई और यहां देखिए क्रिया हमारी बहुवचन की आई। क्रियाओं में अंतर है और क्रिया रूप के आधार पर हम ये निर्धारित करते हैं कि यह जो शब्द है वो एक वचन के संदर्भ में है या बहुवचन के संदर्भ में। तो अब यहां हम देख रहे हैं एक स्थिति तो ऐसी है कि दोनों के साथ क्रिया एक वचन की लग रही है, एक स्थिति ऐसी है जहां क्रिया बहुवचन की लग रही है। तो हम यहां कैसे निर्धारित करें कि शब्द जो है वो एक वचन है या बहुवचन? इसके लिए जो देखिए हमने पहली बात जो की थी, फिर लौटते हैं कि यहां हम बहुवचन स्पष्ट दर्शाने के लिए आप लोग या तुम लोग शब्द का प्रयोग करेंगे। केवल आपका प्रयोग करने पर वह स्पष्ट रूप से बहुवचन परिलक्षित होता ही नहीं, पता ही नहीं चलता कि एक वचन है या बहुवचन है। तो यहां ये जो हमारा तुम है, यहां देखिए एक वचन में भी आ रहा है, बहुवचन में भी आ रहा है। अर्थात इस तुम का प्रयोग हम एक वचन में भी कर सकते हैं, बहुवचन में भी करते हैं, लेकिन करते किसके लिए? किसी के साथ घनिष्ठता या निकटता दर्शाने के लिए, घनिष्ठता या निकटता दर्शाने के लिए तुम का प्रयोग होगा। लेकिन ध्यान रहे इसके साथ क्रिया एक वचन के साथ साथ बहुवचन की भी प्रयुक्त की जा सकती है। स्पष्ट रूप से बहुवचन कब होगा? जब यहां तुम के साथ हम लोग का प्रयोग करेंगे, तब जाकर ये बहुवचन बन जाएगा। लेकिन यहां पर इस वाक्य में यह निर्धारित करना कि तुम एक वचन है या बहुवचन, ये संभव नहीं होता। इसलिए तुमको बहुवचन दर्शाने के लिए तुम लोग शब्द का प्रयोग किया जाएगा। अर्थात यहां जो तुम है ये सर्वनाम एक वचन है, क्रिया भले ही इसके लिए बहुवचन की आई है। जैसे इस बात को और अधिक स्पष्ट समझने के लिए हम बात करते हैं इस आप की। आप सर्वनाम भी जो है उसके साथ आप एक वचन होगा तब भी क्रिया कैसी लगेगी? बहुवचन की लगती है। तो वही स्थिति तुम के साथ भी होती है। तुम के साथ एक वचन क्रिया भी लगती है, बहुवचन भी लगती है। तू के साथ केवल एक वचन, आप के साथ केवल बहुवचन। तो तुम जो है ये तू और आपके मध्य की कड़ी है। इस तुम के साथ आप एक वचन क्रिया भी का प्रयोग कर सकते हैं, इस तुम के साथ बहुवचन क्रिया का प्रयोग भी होता है। लेकिन तू के साथ केवल एक वचन क्रिया, आपके साथ केवल बहुवचन क्रिया। देखिए जैसे यहां आपका प्रयोग अपने समकक्ष लोगों के लिए किया जाता है जो अपने समान हो, समायु हो, समवयस्क हो, जिनसे आपका सामान्य परिचय हो, जिनसे आपकी सामान्य मित्रता हो। जैसे आप कल विद्यालय जाएंगे, आप मेरे साथ चलिए। दोनों ही वाक्यों में देखिए यहां आपके साथ जो क्रिया आई है वो कैसी आई है? बहुवचन की क्रिया आई है। दोनों ही वाक्यों में क्रिया कैसी है? बहुवचन की है। दूसरा, इस आपका प्रयोग करते हैं हमसे आयु में जो अधिक हो, जो हमसे आदरणीय हो, जो हमारे लिए आदरणीय हो, उनके लिए भी इसका प्रयोग किया जाएगा। जैसे आप हमारे घर अवश्य पधारें, आप किसी बात की चिंता न करें। तो यहां देखिए, यहां दोनों में आप आया, आदरणीय व्यक्ति, सम्माननीय व्यक्ति, अधिक आयु वाले व्यक्तियों के लिए, लेकिन क्रिया दोनों में कैसी है? बहुवचन की। और इसीलिए कथन हमने विशेष रूप से लिखा कि आप सर्वनाम के साथ एक वचन रूप में भी क्रिया कैसी लगेगी? बहुवचन रूप की लगती है। आप भले ही एक वचन हो लेकिन क्रिया कैसी होगी? बहुवचन की होगी। और इन दोनों स्थितियों के अलावा एक और स्थिति जो आपने मिलती है वो है अपने किसी अपरिचित व्यक्ति के लिए। अब यहां ध्यान रखिए, अपरिचय जो है वह किसी आयु सीमा का निर्धारक नहीं है। आप ऐसा व्यक्ति जो चाहे आपसे आयु में कितना ही कम क्यों ना हो, मान लो आपकी आयु 22 वर्ष है, 25 वर्ष है और आप किसी ऐसे व्यक्ति से बात कर रहे हैं जिसकी आयु मात्र 3 वर्ष है, 4 वर्ष है, 5 वर्ष है, बालक बहुत छोटा है, लेकिन फिर भी यदि आपसे वो अपरिचित है, आप उस बालक को जानते नहीं हो, पहला प्रथम परिचय है, दूसरा परिचय है, बालक आपसे घनिष्ठ नहीं है, तो आप उसके लिए तू का प्रयोग नहीं कर सकते, आप उसके लिए तुम का प्रयोग भी नहीं कर सकते, आप उसके लिए सिर्फ आप का प्रयोग करेंगे। बालक चाहे छोटा हो, आपके व्यक्ति जो है चाहे आपसे आयु में कम हो, अधिक हो, समकक्ष हो, अपरिचित है, तो आप उसके लिए आपका प्रयोग ही करेंगे। आपसे तू और तुम तक जाने के लिए आपके परिचय में जो है बहुत अधिक घनिष्ठता होनी चाहिए। बिना घनिष्ठता के आप तू और तुम तक नहीं पहुंच सकते। जब तक घनिष्ठ नहीं है तब तक जो आपका श्रोता जो है, आपके सामने जो खड़ा है, वह व्यक्ति आपसे क्या रहेगा, अपरिचित है। तो अपरिचित होने तक या सामान्य घनिष्ठता होने तक आप उसके लिए जो सर्वनाम काम में लेंगे वो सर्वनाम कौन सा होगा, आप सर्वनाम ही होगा। इसके अलावा किसी सर्वनाम शब्द का प्रयोग नहीं किया जा सकता। ठीक, ये तो इस आपकी तू और तुम की बात, यहां तक बात स्पष्ट है पूरी तरह से। फिर से एक बार समझ लीजिए कि तू का प्रयोग कहां करेंगे, तुम का कहां करेंगे और आपका कहां करेंगे। तू का प्रयोग हम करेंगे किसी से बहुत अधिक घनिष्ठता दर्शानी हो, हीनता दर्शानी हो, अपने से जो कनिष्ठ है, भाई बहन पुत्र पुत्री, उनके लिए, और अपने से बड़ों में माता और ईश्वर के लिए, क्योंकि उनके प्रति बहुत अधिक अधिकार, बहुत अधिक घनिष्ठता दर्शाने के लिए। तुम का प्रयोग किसी के साथ बहुत घनिष्ठता दर्शाने के लिए, बहुत निकटता दर्शाने के लिए, लेकिन ये घनिष्ठता और निकटता जो होती है ये सामान्य प्रवृत्ति की होती है, सामान्य से कुछ अधिक, मतलब इतने अपरिचित भी नहीं कि आप उनके लिए आपका प्रयोग करें, और इतने अधिक परिचित भी नहीं कि आप तू तक पहुंच जाएं। तो वहां मध्य मार्ग जो है तुम निकाला है। तो यहां पर क्रिया एक वचन भी आ सकती है और उसके लिए क्रिया जो है बहुवचन भी आ सकती है, यद्यपि तुम इतना अधिक महत्वपूर्ण सर्वनाम है नहीं। फिर आता है हमारे आप। तो आपका प्रयोग देखिए अपने जो समकक्ष है, जिनसे सामान्य परिचय हो, सामान्य मित्रता हो, या जो बिल्कुल अपरिचित हो, और अपने से अधिक आयु वाले जो आदरणीय व्यक्ति, उन सब के लिए आपका प्रयोग होगा। और इस आप में ध्यान रखें, आप एक वचन है तब भी उसके लिए क्रिया बहुवचन की ही आएगी। स्पष्ट बात, यहां तक कोई कठिनाई नहीं। अपरिचय की बात हो गई। तीसरी अब आगे बात करते हैं इसी उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम में ही जो हमारा तीसरा भेद है, अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम। ये भी बहुत महत्वपूर्ण भाग है।
अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम। अब ये सब अन्य ही है। मैं वक्ता हूं, आप श्रोता हैं, और आपके और मेरे अलावा जो हैं वो सब अन्य है। अर्थात वक्ता और श्रोता, पाठक और लेखक, इन चार वर्गों के अतिरिक्त जो लोग हैं उनके लिए जो सर्वनाम काम में आते हैं वे सर्वनाम क्या कहलाते हैं हमारे? अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम। तो पहले इसकी परिभाषा लिखते हैं, फिर व्याख्या करते हैं। वक्ता या लेखक, श्रोता और पाठक के अतिरिक्त, इन चारों को छोड़ दें, इनके अलावा अन्य व्यक्तियों के लिए, अन्य व्यक्तियों के लिए जिन सर्वनामों का प्रयोग किया जाता है उन्हें अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। उन्हें अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। अब इसका जो रूप है ध्यान रखें, अन्य पुरुष कौन होगा इसका निर्धारण वक्ता करेगा। अर्थात मैं जिसे अपनी बात सुनाना चाहता हूं, जिनको मैं अपना श्रोता मानता हूं, उनके अलावा सभी लोग अन्य पुरुष हैं, सभी व्यक्ति अन्य पुरुष हैं। अब ये संभव है, जैसे हम बात करते हैं तो जब दो व्यक्ति आपस में वार्ता कर रहे हैं तो एक व्यक्ति जो बोल रहा है वह वक्ता हो गया, दूसरा जो सुन रहा है वो श्रोता हो गया। अब संभव है उन दोनों की बात को कोई अन्य व्यक्ति भी वहां खड़ा सुन रहा है, लेकिन वह वक्ता अपनी बात उस तीसरे व्यक्ति को नहीं सुना रहा है, केवल सामने वाले को सुना रहा है। अर्थात तीसरा व्यक्ति बात तो सुन रहा है, लेकिन फिर भी वह श्रोता नहीं होगा, क्योंकि उसे हमने अपना श्रोता नहीं माना। मतलब वक्ता जिसे अपना श्रोता मान रहा है केवल वही श्रोता है, उसके अलावा यदि कोई बात सुन भी रहा है तब भी वो श्रोता नहीं होकर क्या होगा, अन्य व्यक्ति होगा। और तब उसके लिए जो सर्वनाम काम में आएंगे वो क्या होंगे, हमारे अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम। इसका भी जब हम प्रयोग करते हैं एक वचन के रूप में और बहुवचन के रूप में, दोनों रूपों में चलता है ये भी, लेकिन इसका प्रयोग थोड़ा सा दो संज्ञाओं के रूप में किया जाता है। एक तो ऐसी संज्ञा जो हमारे निकट हो और एक ऐसी संज्ञा जो काफी दूर हो। तो निकटस्थ और दूरस्थ संज्ञाओं के लिए, तो जो निकटस्थ एक वचन संज्ञा है उसके लिए हम प्रयोग करते हैं यह का, और जो निकटस्थ दूरस्थ एक वचन संज्ञा है उसके लिए वह का। निकट के लिए यह एक वचन, निकट एक वचन यह, दूर एक वचन वह। और इनके बहुवचन रूप क्रमशः ये और वे होंगे। अर्थात निकट एक वचन यह, निकट बहुवचन ये, दूर एक वचन वह, दूरस्थ बहुवचन वे। और इनके अलावा आदरार्थक रूप में आप सर्वनाम का प्रयोग भी अन्य पुरुषवाचक के लिए किया जाता है। ये बहुत महत्वपूर्ण है। आदरार्थक रूप में आप का प्रयोग अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम के रूप में किया जाता है। यद्यपि ध्यान रखें ये होता एक वचन के लिए ही है।
मतलब आपका प्रयोग भी इस अन्य पुरुष में होता है। ध्यान रखें, आप जो सर्वनाम है इसका प्रयोग मध्यम पुरुष में भी हम करते हैं, इस आप का प्रयोग हम अन्य पुरुष में भी करते हैं और इस आप का प्रयोग हम निजवाचक में भी करते हैं। ठीक, जैसे यहां हमने बात की थी इस आप के विषय में, आपके 3-4 बिंदु हमने देखे। अब इन सब में देखिए, एक वचन के लिए हम जब प्रयोग कर रहे हैं, क्रिया इनकी कैसी आ रही है, बहुवचन की आ रही है। अब यदि इसी आपको हम बहुवचन में दर्शाना चाहें तो क्या हो जाएगा, यहां आप लोग, हमने पहले बात की इसकी। लेकिन यदि इसी आप का प्रयोग इस अन्य पुरुष में करना हो तो बहुवचन में नहीं होगा, यहां ये हमेशा एक व्यक्ति के लिए चलेगा। जैसे अब यहां बहुवचन में बातें हैं तो हमने पहले भी बात की कि आपका प्रयोग बहुवचन में करना है तो आप लोग लिखना पड़ेगा, वहां पर आप लोग का प्रयोग नहीं होगा। जैसे इसमें हम कहें आप लोग प्रतीक्षा कीजिए। अब यहां देखिए आप लोग और कीजिए, क्रिया कैसी है, बहुवचन की है। यहां एक था तब भी क्रिया कैसी थी, बहुवचन की थी। तो क्रिया में कहीं कोई अंतर नहीं पड़ेगा, केवल इस शब्द रूप में अंतर पड़ता है। यही स्थिति आप तुम लोग के लिए भी कर सकते हैं, यही स्थिति इस तुम लोग को भी हम बहुवचन बना सकते हैं। तुम का जो बहुवचन रूप होगा आपके लिए वो हम कैसे काम में लेंगे, तुम लोग। कहीं कहीं तुम सभी का प्रयोग भी किया जाता है, तुम सब का प्रयोग भी करते हैं, तुम लोग। लेकिन यहां ध्यान रखें, क्रिया आप देखिए यहां एक वचन आ गई, अर्थात तुम का प्रयोग जब बहुवचन में कर रहे हैं तब भी यहां क्रिया कैसी रह गई, एक वचन रह रही है। लेकिन आपका प्रयोग चाहे एक वचन करो बहुवचन करो, हमेशा क्रिया बहुवचन रहती है। तुम के साथ ऐसी स्थिति नहीं है, कभी एक वचन आएगी कभी बहुवचन आएगी। एक वचन रूप में भी क्रिया बहुवचन आ जाती है और बहुवचन रूप में भी क्रिया एक वचन आ जाती है। तो ये इस तुम और आप में थोड़ी सी उलझन की स्थिति रहती है, थोड़ा ध्यान से रखिएगा इसे, फिर से सुनिए समझिए। आपका प्रयोग चाहे एक वचन के लिए करते हैं या बहुवचन के लिए करते हैं, क्रिया हमेशा बहुवचन रहेगी।
तुम का प्रयोग एक वचन के लिए करो या बहुवचन के लिए करो, क्रिया एक वचन या बहुवचन दोनों रूपों में आ सकती है। वहां आप में सिर्फ बहुवचन ही होगी, चाहे एक वचन के लिए आया हो चाहे बहुवचन के लिए आया हो। और यहां पर क्रिया जो है एक वचन भी हो सकती है और बहुवचन भी हो सकती है, उससे यहां पर एक वचन या बहुवचन होने का कोई विशेष अंतर नहीं रहता है। यहां तुम के स्थान पर तुम लोग करेंगे तब स्पष्ट ज्ञात होगा कि ये सर्वनाम जिसके लिए काम आ रहा है वो बहुवचन के संदर्भ में आ रहा है। और यही स्थिति आप में भी होगी। जब आपके साथ आप लोग लगाएंगे तो पद बन जाएगा आप लोग, और ये इस आपका बहुवचन रूप है और क्रिया बनेगी इसके साथ आपकी बहुवचन की, क्योंकि आपके साथ तो क्रिया हमेशा ही कैसी लग रही है, बहुवचन की लग रही है। लेकिन जो तीसरा जो आप यहां बात कर रहे हैं, इस आपकी बात कर रहे हैं अन्य पुरुष में, तो ये आता केवल एक वचन के लिए है, जबकि जो मध्यम पुरुष वाला है ये एक वचन के लिए भी आएगा और बहुवचन के लिए भी आएगा, दोनों के लिए आता है। पर अन्य पुरुष वाला केवल एक वचन के लिए आएगा, दोनों के लिए नहीं आएगा। इस बात को थोड़ा सा ढंग से वापस पढ़िएगा, दो बार दोहराएं, अच्छे से समझ लीजिएगा बात को, ये थोड़ी सी दिक्कत कर सकती है। अब पहले हम इनके सामान्य उदाहरण कर लेते हैं, यह, वह, ये और वे के। यह निकट संज्ञा और कैसी, एक वचन। तो वाक्य जैसे हम लिख सकते हैं कि यह बाहर खड़ा था, और यदि इसका बहुवचन रूप काम में लेना हो तो क्या होगा, ये, इस यह का बहुवचन रूप है ये भी ध्यान रखें, निकट संज्ञा लेकिन बहुवचन होनी चाहिए, उसके लिए जब सर्वनाम आएगा तो ये आएगा। इसी वाक्य को देखें तो हम लिख सकते हैं ये बाहर खड़े थे, अर्थात ये संज्ञा जिसके लिए हम सर्वनाम काम में ले रहे हैं वह संज्ञा बिल्कुल निकट की संज्ञा, यह बाहर खड़ा था, ये बाहर खड़े थे, बिल्कुल पास की संज्ञा। और दूसरा जो है हमारा वह हमारी दूरस्थ संज्ञा, लेकिन कैसी, एक वचन की, और वे दूरस्थ संज्ञा परंतु बहुवचन की। तो वह बाहर टहल रहा है। और दूसरा वाक्य हम लिखें यदि तो होगा इस प्रकार से, वे बाहर टहल रहे हैं। यहाँ वह बाहर टहल रहा है, वे बाहर टहल रहे हैं। बहुवचन रूप, एक वचन रूप, निकट और दूर के संदर्भ। तो निकट संज्ञा एक वचन के लिए यह, दूरस्थ संज्ञा एक वचन के लिए वह। निकट संज्ञा बहुवचन के लिए ये, निकट की दूरस्थ संज्ञा बहुवचन के लिए वे। ये तो स्थिति सामान्य है। जो महत्वपूर्ण स्थिति है वो ये है इस अन्य पुरुष के संदर्भ में कि आदरार्थक रूप में आपका प्रयोग अन्य पुरुषवाचक के रूप में होगा। तो इसमें देखिए वाक्य जो आएगा परीक्षा में वो एक ही स्थिति बनती है, एक ही प्रारूप के वाक्य आते हैं। वे इस प्रकार से बनेंगे कि सबसे पहले तो किसी संज्ञा का परिचय होगा, सामान्य जानकारी, सामान्य बात उस संज्ञा के विषय में बताई जाएगी, संज्ञा का परिचय करवाया जाएगा। फिर लिखा होगा इस आप सर्वनाम का प्रयोग होगा और प्रायः ये आपने के रूप में होता है। ठीक, तो ये पहला वाक्य व्यक्ति का सामान्य परिचय, संज्ञा का सामान्य परिचय, यहां संज्ञा ही आएगी, ध्यान रखें। दूसरे वाक्य के लिए इसी संज्ञा की कोई विशिष्ट उपलब्धि, इस संज्ञा द्वारा किया गया कोई विशेष कार्य, ये वहां पर आपका द्वितीय वाक्य हो गया, दूसरा वाक्य होगा। मतलब एक वाक्य में दो वाक्य मिले होंगे और इन दोनों वाक्यों के मध्य संयोजक के रूप में इन दोनों वाक्यों को जोड़ने का काम करेगा आप सर्वनाम, आपने के अर्थ में आएगा। यही क्रम चलेगा। जैसे देखिए कि निराला हिंदी साहित्य के सशक्त हस्ताक्षर हैं। पहला वाक्य देखिए, निराला हिंदी साहित्य के सशक्त हस्ताक्षर है। तो देखिए संज्ञा का परिचय दिया हमने, निराला के बारे में परिचय दे दिया। अब निराला की कोई विशिष्ट उपलब्धि, इन्होंने क्या किया, जैसे मुक्त छंद के प्रवर्तक माने जाते हैं। तो अब इस वाक्य को हम इस आपने से शुरू करेंगे। आपने काव्य में मुक्त छंद का प्रवर्तन किया। अब देखिए पहला वाक्य निराला का परिचय, दूसरा वाक्य निराला की विशिष्ट उपलब्धि, और इन दोनों के मध्य आया है आपने। तो यहां ये जो आप आएगा, ये आपने, ये किस रूप में है? यह अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम है। क्या है ये? अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम के रूप। इसका ये यही प्रारूप बनता है। वाक्य में पहले संज्ञा का परिचय, दूसरे वाक्य में संज्ञा की कोई विशिष्ट उपलब्धि, और दोनों वाक्यों के मध्य आपने का प्रयोग। जैसे एक उदाहरण और करते हैं कि वल्लभ भाई पटेल भारत के लौह पुरुष कहलाते हैं। तो ये तो पहला वाक्य संज्ञा का परिचय कि सर वल्लभ भाई पटेल भारत के लौह पुरुष कहलाते हैं। अब वाक्य शुरू किससे करना है? आपने। और अब कोई ऐसी विशिष्ट उपलब्धि जो केवल इन्हीं के पास हो। आपने भारतीय रियासतों का एकीकरण करवाया। आपने भारतीय रियासतों का एकीकरण करवाया। तो यहां अब जो आपने आया है ये किस संदर्भ में आया है? अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम के संदर्भ में। यहां तक स्पष्ट हुई बात। तो जब अन्य पुरुषवाचक के रूप में जब आप सर्वनाम जब आएगा तो कैसे आएगा? एक संज्ञा शब्द, उसका सामान्य परिचय, फिर दूसरा वाक्य आपने से शुरू होगा और आपने से शुरू होने के बाद उस संबंधित संज्ञा की किसी विशिष्ट उपलब्धि का उल्लेख होगा। जैसे एक और उदाहरण लीजिए कि महात्मा गांधी भारतीय स्वाधीनता आंदोलन की महत्वपूर्ण कड़ी थी। ये तो इनकी सामान्य बात हुई, संज्ञा का सामान्य परिचय। और अब शुरू करते हैं, आपने सत्याग्रह और अहिंसा के मार्ग से, अहिंसा के माध्यम से स्वतंत्रता प्राप्ति का लक्ष्य दिया। तो वापस देखिए, पहला वाक्य, महात्मा गांधी भारतीय स्वाधीनता आंदोलन की महत्वपूर्ण कड़ी थे। तो यहां पहला वाक्य संज्ञा का सामान्य परिचय। दूसरे में देखिए, आपने सत्याग्रह और अहिंसा के माध्यम से स्वतंत्रता प्राप्ति का लक्ष्य दिया। अब यहां ये जो आपने आया है ये किसके लिए आया है? गांधी जी के लिए ही आया है। अर्थात इस वाक्य में ये क्या है? अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम। ध्यान रखें, यहां जो संज्ञा होती है प्रायः बहुत प्रसिद्ध व्यक्ति होते हैं, उस प्रसिद्ध व्यक्ति की किसी विशिष्ट उपलब्धि को दर्शाया जाता है। एक कोई प्रसिद्ध व्यक्तित्व और उसकी किसी विशिष्ट उपलब्धि को दर्शाना होता है, तो पहले वाक्य में उस प्रसिद्ध व्यक्तित्व का परिचय होगा, दूसरे वाक्य में उस व्यक्ति की विशिष्ट उपलब्धि का उल्लेख होगा, लेकिन दोनों वाक्यों के मध्य एक पद आएगा आपने। और ये जो आपने होगा इस वाक्य में, यह अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम के रूप में होगा। ये तो था हमारे पुरुषवाचक सर्वनाम के तीन उपभेदों का सामान्य परिचय। इसे जान के बहुत गहराई से पढ़ें और बहुत ध्यान से पढ़ें। यदि फिर भी कोई समस्या होगी तो उसकी हम समस्या समाधान कक्षा में उस पर फिर विस्तार से बात करेंगे और गहराई से बात करेंगे। पर जहां तक मुझे अंदेशा है, ये जो हमने पढ़ा ये इस पुरुषवाचक सर्वनाम की प्रक्रिया को स्पष्ट करने के लिए पर्याप्त है। एक अंतिम चीज जो तथ्य इसमें शेष रहा है वो इस प्रकार से है कि कभी कभी होता यह है कि वाक्य में उत्तम पुरुषवाचक, मध्यम पुरुषवाचक और अन्य पुरुषवाचक तीनों ही सर्वनाम शब्द आ जाते हैं, तो उनका प्रयोग कैसे किया जाएगा। तो एक कथन लिख लीजिए कि यदि वाक्य में उत्तम पुरुषवाचक, मध्यम पुरुषवाचक एवं अन्य पुरुषवाचक, उत्तम पुरुषवाचक, मध्यम पुरुषवाचक और अन्य पुरुषवाचक तीनों विभक्ति रहित रूप में, विभक्ति रहित रूप में वाक्य में एक साथ हो तो उनका क्रम निम्न अनुसार होगा। देखिए स्थिति समझिए, ये बहुत महत्वपूर्ण है और परीक्षा में वाक्य शुद्धि के संदर्भ में और अन्य परिस्थितियों में भी इसके प्रश्न आते हैं कि यदि वाक्य में उत्तम पुरुषवाचक, मध्यम पुरुषवाचक और अन्य पुरुषवाचक तीनों सर्वनाम हो एक साथ होंगे, लेकिन तीनों ही कैसे हो विभक्ति से रहित, तो किसी कारक का विभक्ति चिन्ह इनके साथ जुड़ा हुआ नहीं होना चाहिए, क्योंकि जब विभक्ति चिन्ह जुड़ जाएगा तो फिर उस विभक्ति चिन्ह के अनुरूप इनके क्रम बदल जाएंगे, है ना। लेकिन तीनों ही विभक्ति रहित हैं तो इनका क्रम कैसे होगा? सबसे पहले आएगा आपका मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम, एक नंबर पर पहला ये होगा। फिर इसके बाद आएगा अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम और अंत में होगा हमारा उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम। अगर तीनों साथ है तो, अर्थात वाक्य किस प्रकार से लिखेंगे हम? तुम, वह और मैं, तुम, वह और मैं खेलने चलते हैं, या सीधा ही कर दे, खेलते हैं। तुम, वह और मैं खेलते हैं। तो देखिए सबसे पहले आया हमारा मध्यम पुरुष, फिर आया अन्य पुरुष, अंत में आया उत्तम पुरुष। चाहे एक वचन रूप में हो चाहे बहुवचन रूप में हो। जैसे आप, ये और हम घूमने जाएंगे। आप, ये और हम घूमने जाएंगे, तो वही वही मध्यम पुरुष पहले, फिर अन्य पुरुष और अंत में उत्तम पुरुष। पर यह स्थिति कब होगी? जब तीनों के तीनों विभक्ति रहित हो। यदि किसी के साथ कोई विभक्ति चिन्ह जुड़ा हुआ है तो वह विभक्ति चिन्ह इन तीनों के क्रम का निर्धारण करेगा। यदि किसी सर्वनाम के साथ कोई विभक्ति चिन्ह हो तो वह सर्वनाम विभक्ति चिन्ह के अनुसार आएगा, वह सर्वनाम विभक्ति चिन्ह के अनुसार आएगा तथा शेष का क्रम यथावत रहेगा। यथावत का अर्थ जैसा पहले वाले बिंदु में था। तो अगर किसी के साथ विभक्ति चिन्ह जुड़ गया है तब तो उसका क्रम विभक्ति चिन्ह के अनुरूप होगा। जैसे मान लो उत्तम पुरुष के साथ हम कर्ता की विभक्ति जोड़ देते हैं ने, तो सीधी सी बात है जब ने जुड़ गया तो वो सबसे पहले आएगा। कर्ता बना दिया हमने इसे, तो मैंने। अब दो पद हैं, उन दोनों के साथ जो विभक्ति चिन्ह एक समान होगा तो समान विभक्ति चिन्ह होने पर तो उनका क्रम वैसा ही रहता है। जैसे यहां एक स्थिति और जोड़ लें हम साथ में, विभक्ति चिन्ह नहीं हो और समान विभक्ति चिन्ह होने पर भी क्रम उपयुक्त अनुसार ही रहेगा। अर्थात तीनों के साथ विभक्ति चिन्ह एक समान है। जैसे मान लो तीनों के साथ हम कर्म की विभक्ति जोड़ते हैं, जैसे शिक्षक ने तुम्हें, उसे और मुझे बुलाया था। शिक्षक ने तुम्हें, उसे और मुझे बुलाया था। तो देखिए फिर से वही मध्यम पुरुष, अन्य पुरुष और उत्तम पुरुष, विभक्ति चिन्ह समान है तो क्रम भी समान रहेगा। लेकिन यदि विभक्ति चिन्ह बदल जाते हैं तो देखिए स्थिति बदलेगी। जैसे मैंने यहां कर्ता उत्तम पुरुष के साथ तो हमने ने विभक्ति लगा दी, और मध्यम और अन्य को हम रखते हैं कर्म के रूप में, तो वाक्य कैसे बनेगा? मैंने तुम्हें और उसे बुलाया था। जैसे ही विभक्ति चिन्ह जुड़ा तो इनका क्रम बदल गया। यहां मैं के साथ, उत्तम पुरुष के साथ जैसे ही कर्ता की विभक्ति जुड़ी तो ये पहले आ गया, शेष दोनों पीछे चले गए। यदि अन्य पुरुष के साथ आप विभक्ति चिन्ह जोड़ देते हैं, जैसे हम लिखें कि उसने अब मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष कर्म के रूप में, उसने तुम्हें और मुझे देख लिया। किसने? उसने। अब इसके साथ नई विभक्ति अन्य पुरुष के साथ, तो यहां अन्य पुरुष कर्ता के रूप में तो पहले आ गया, मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष कर्म के रूप में, तो उनका क्रम वही रह गया जो मूल क्रम है। उसी प्रकार यदि इस मध्यम पुरुष को हम कर्ता बनाते हैं तो हम लिखें तुमने। अब जब मध्यम पुरुष आ गया तो पीछे वाले दोनों क्रम का क्रम वही रहेगा, तुमने उसे और मुझे नहीं बुलाया था। तो जिसके साथ विभक्ति चिन्ह जुड़ेगा तो वह पद तो विभक्ति चिन्ह के अनुरूप आ जाएगा, और जिन पदों के साथ विभक्ति चिन्ह नहीं है या जिनके साथ समान विभक्ति चिन्ह है तो उनका क्रम वही रहेगा जैसा हमारा मूल क्रम है, उस क्रम के अनुसार शेष रहे पदों का क्रम होगा। जैसे मान लो उत्तम पुरुष निकल गया, यहां देखिए, तो मध्यम और अन्य, अन्य निकल गया तो मध्यम और उत्तम, मध्यम निकल गया तो अन्य और उत्तम। पद का क्रम वैसा ही रहेगा, उन क्रमों में जो निकल जाएगा वो निकल गया और शेष का क्रम यथावत रखना है। जैसे ये जो रूप हमने लिखा, क्रम इनका यही रखना है। अगर कोई पद विभक्ति चिन्ह के कारण बीच में से, आगे से, पीछे से हट जाता है तो शेष रहे पदों का क्रम वैसा ही रहेगा जैसा कि इस वाक्य में हमने निर्धारित किया है। ठीक, ये तो बात थी हमारे पुरुषवाचक सर्वनाम की। थोड़ा सा इसे गंभीरता से पढ़े क्योंकि थोड़ा सा जटिल विषय है। यद्यपि हम जब देखते हैं लगता है बहुत सरल है, परंतु थोड़ा सा जटिल विषय है। यद्यपि उदाहरण हमने काफ़ी किए हैं और तय है कि आपको ये पूरी तरह से अवधारणा पूरी स्पष्ट हो जाएगी। तो इसे अच्छे से पढ़ें, अच्छे से लिखें, और फिर भी यदि कोई दिक्कत रहे आपको तो उसकी बात हम समस्या समाधान में कर लेंगे। अपना दोहरान करते रहें, पढ़ते रहें लगातार, इसे थोड़ा सा गंभीरता से पढ़ें। और कल हम बात करेंगे निजवाचक सर्वनाम और निश्चयवाचक सर्वनाम के विषय में, तो उनको भी थोड़ा सा देख के रखें ताकि विषय को समझने में आपको सुविधा रहे। शेष चर्चा हम कल करते हैं।